इस वीडियो में हम जानेंगे कि Angular material data table real time pagination backend से कैसे करें। इसका मतलब ये नहीं है कि thousands and lakhs of the data है सबको लाकर और उसके ऊपर पेजिनेट कर रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं करना है। ऐसा करेंगे तो पेज परफॉर्मेंस, हमारा प्रोजेक्ट का परफॉर्मेंस में प्रॉब्लम आएगा, क्योंकि अब थाउजेंड्स ऑफ डेटा को एक लाना जो है डेफिनेटली ये बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग टास्क है और परफॉर्मेंस पे असर पड़ेगा। अब एक लाख डेटा तो यूज़र नहीं देखेगा ना, जाहिर सी बात है। तो यूज़र को क्या चाहिए? यूज़र को फाइव और टेन डेटा इनिशियली चाहिए, और अगर नेक्स्ट पेज का डेटा अगर चाहिए उसको तो वो रिक्वेस्ट कर लेगा। तो इसका मतलब ये है कि अगर वो नेक्स्ट पेज का डेटा चाहिए तो रिक्वेस्ट करेगा। अब उसके रिक्वेस्ट पे हम डेटा दिखाएंगे। अगर उसको नहीं चाहिए, मान लीजिए कि एक पेज में वो पाँच डेटा देखना चाहता है तो पाँच दिखाएंगे, ठीक है, लास्ट पाँच दिखाना चाहता है तो। अगर मान लीजिए कि वो चाहता है नेक्स्ट पेज का डेटा देखना तो नेक्स्ट पेज वाला दिखाएंगे, सारे डेटा लाख्स ऑफ डेटा को दिखाएंगे नहीं उसको, क्योंकि वो, वो सारे डेटा को एक बार में फेच करके और पेजिनेट करना एप्लीकेशन के परफॉर्मेंस पे इशू क्रिएट करेगा और यूज़र को प्रॉब्लम होगा इससे। तो डेफिनेटली उसके रिक्वेस्ट पे हम उसको पेज डेटा दिखाएंगे। अगर बहुत कम डेटा अगर लाना रहेगा backend से तो डेफिनेटली यहाँ पे कम टाइम लगेगा। तो इसीलिए हम रियल टाइम हम करेंगे। रियल टाइम इसका मतलब ये है कि जब जो भी रिक्वेस्ट करेगा उसके आधार पे एपीआई कॉल होगा और डेटा मुझे मिलेगा और उसी को हम यूज़र को दिखाएंगे। तो चलिए हम दिखाते हैं कैसे ये काम कर रहा है। बेसिकली अगर हम यहाँ पे प्रीवियस पेज करते हैं तो प्रीवियस पेज करने के बाद एक हमारा एपीआई कॉल हो रहा है और एपीआई कॉल हो रहा है और ये हमको डेटा भेज रहा है, देख सकते हैं। ये अब यहाँ पे आप नोटिस करेंगे कि पर आइटम पाँच पेज पाँच होना चाहिए, तो हमारे पास जो डेटा आ रहा है वो फाइव ही आ रहा है और जिस पेज को रिक्वेस्ट किया है उस पेज का डेटा आ रहा है। तो इन सारे चीज़ को हम हम कैसे करेंगे, इस सारे रिक्वायरमेंट को कैसे अचीव करेंगे, चलिए इसको डिटेल में जानने का प्रयास करेंगे। पिछले वीडियो में स्टैटिक कैसे करते हैं पेजिनेशन मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, तो पिछला एपिसोड देखना ना भूलें। चलिए जानने का प्रयास करते हैं। तो हमारे कोड में आप नोटिस कीजिएगा कि मैं जो है पेजिनेटर के लिए मैट पेजिनेटर यूज किया हूँ। ये एक इम्पॉर्टेंट और बेसिक स्टेप होता है। उसके बाद जैसा कि डॉक्यूमेंटेशन रेफर किया था, डॉक्यूमेंटेशन को फॉलो करते हुए पेजिनेटर व्यू चाइल्ड यूज किया गया है। नाउ खास बात यह है कि इस पेजिनेटर में लॉट्स ऑफ इंफॉर्मेशन है। तो एक्चुअल में इंफॉर्मेशन क्या क्या है कि अगर आप रिक्वेस्ट करेंगे नेक्स्ट पेज को तो आपको डिटेल मिल जाएगा उसका कि कहाँ से स्टार्ट हुआ है, मीन्स ऑफसेट क्या है, लिमिट्स क्या है। ऑफसेट लिमिट क्या होता है कि backend में उन सारे चीज़ों को का ज़रूरत पड़ता है, उसी के अकॉर्डिंग क्वेरी चलता है और डेटा जो है डेटाबेस से लाया जाता है। तो ऑफसेट क्या है, लिमिट क्या है, कौन सा पेज है, तो ये सारा इन्फॉर्मेशन पेजिनेटर ऑब्जेक्ट से मिल जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पे देख रहे हैं एनजी आफ्टर व्यू इनिट, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं कि एक हम पेजिनेटर में एक, जब भी हम क्लिक करेंगे, ठीक है, जब भी हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो लाइफ साइकिल के अंतर्गत, एंगुलर लाइफ साइकिल हुक के अंतर्गत एनजी व्यू इनिट में ये चीज़ हमारा एग्जीक्यूट होगा, जिसमें हम पेजिनेटर को चेक करेंगे कि क्या वो अनडिफाइंड है। अगर पहले से अगर अनडिफाइंड है तो उसको छोड़ देंगे, अगर उसमें कुछ डेटा है तो हम क्या करेंगे, this dot paginate dot page dot pipe tap this load, एक मेथड हम लोड करेंगे। इसका मतलब जब भी यूजर अगर रिक्वेस्ट करेगा नेक्स्ट पेज को, प्रीवियस पेज को, तो हम उसके रिक्वेस्ट के आधार पे हम जो है एक मेथड को कॉल करेंगे और देखते हैं मेथड करता क्या है। तो लोड पेज मेथड एक्चुअल में करता क्या है, तो अगर हम देखेंगे लोड, वन सेकेंड, यहाँ पे आप नोटिस करेंगे लोड पेज। सो बेसिकली ये क्या करता है, एक मेथड कॉल करता है और इस मेथड में बेसिकली एपीआई कॉल होता है, ठीक है। बट यहाँ पे कुछ चीज़ एज अ पैरामीटर पास किया जा रहा है, तो वो क्या क्या चीज़ parameter as a parameter pass किया जा रहा है, तो this dot paginator dot page index. अब जाहिर सी बात है, अब हम एपीआई कॉल करेंगे तो एपीआई में इंफॉर्मेशन तो भेजेंगे ना कि कहाँ से हमको डेटा दिखाना है। मान लीजिए कि अब स्टार्टिंग से चलते हैं तो एक से लेकर एक से लेकर पाँच डेटा यहाँ पे शो कर रहा है, अगला पाँच से लेकर दस डेटा नेक्स्ट पेज में शो करेगा, तो ये इन्फॉर्मेशन तो हमको backend को भेजना पड़ेगा, तभी backend उसी के अकॉर्डिंग हमको डेटा देगा। तो इन सारे चीज़ों को भेजने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं this dot paginator dot page index. Page index मतलब पेज का इंडेक्स पता चलेगा, पेज का साइज पता चलेगा। Column this dot col name क्या है, तो बेसिकली कॉल नेम क्या है कि इसमें सॉर्टिंग के लिए क्या आता है कि सॉर्टिंग जब हम करेंगे तो किस कॉलम का सॉर्ट कर रहे हैं और असेंडिंग कर रहे हैं कि डिसेंडिंग कर रहे हैं, तो ये सारा डिटेल यहाँ पे आता है। ऑर्डर बाय, ऑर्डर बाय मतलब असेंडिंग होगा कि डिसेंडिंग होगा, किस कॉलम का कर रहे हैं। तो फिलहाल हम तो पेजिनेट कर रहे हैं तो इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको हम अनडिफाइंड भेज सकते हैं और backend में इसका वैलिडेशन लगा रहेगा कि अगर अनडिफाइंड है तो वो एक कॉलम के हिसाब से सॉर्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो देखते हैं दिस रिकॉर्ड ये करता क्या है। तो अगर हम दिस रिकॉर्ड मेथड में अगर हम जाएंगे तो यहाँ पे आप नोटिस करेंगे कि एक बेसिकली एक एपीआई कॉल हो रहा है। एपीआई कैसे कॉल हो रहा है, तो एक हम सर्विस यूज कर रहे हैं। ये सर्विस बेसिकली करता क्या है, अगर हम इसको इसको सर्विस को ओपन करेंगे तो आप नोटिस करेंगे कि इस सर्विस में एपीआई कॉल हो रहा है, ठीक है। तो बेसिकली वेरियस मेथड मेथड बने हुए हैं, इन सारे मेथड को यूज करके हम एपीआई कॉल करते हैं। तो गेट ऑल, गेट ऑल करेंगे तो यहाँ पे हम मीन सारे डेटा को ला रहे हैं, ठीक है, गेट रिक्वेस्ट के थ्रू। तो this dot H T T P, H T T P client use करके एंगुलर में, जैसा कि आपको पता है Angular common H T T P के through H T T P client use करते हैं और एच टी टी पी का ऑब्जेक्ट से हम गेट या पोस्ट या पुट ऐसे करके हम एपीआई कॉल करते हैं। तो गेट गेट के लिए क्या चाहिए, just URL end point चाहिए। अब पोस्ट के लिए क्या चाहिए, पोस्ट के लिए यूआरएल एंड पॉइंट के अलावा डेटा चाहिए जिसको हम पोस्ट करना चाहते हैं। तो अब गेट ऑल है तो इसमें केवल हमको यूआरएल का एंड पॉइंट चाहिए। ओके, तो दैट्स दैट्स वाई यहाँ पे आप नोटिस करेंगे, यहाँ पे आप नोटिस करेंगे कि गेट यूआरएल में हम यूआरएल सेंड करेंगे। अब यूआरएल में कुछ चीज़ ऐसे होते हैं जो कांस्टेंट होता है, तो कांस्टेंट वाले चीज़ को हम एक वेरिएबल में यहाँ पे डाल दिए this dot module API. अब this dot module API variable में task and task slash view है, एपीआई में ये ये जो है कॉमन्स है, कॉमन है, इसीलिए हम यहाँ पे एक जनरेट कर रहे हैं। फ्यूचर में इसकी रिक्वायरमेंट होगा, हम एप्लीकेशन को बेहतरीन और फ्यूचर में आसानी से मैनेज करने के लिए हम लोग ऐसा करते हैं। अब यहाँ पे आप नोटिस करेंगे कि हम इसको सब्सक्राइब करके डेटा ला रहे हैं, तो बेसिकली हमको डेटा कैसे मिल रहा है, अगर हम एपीआई देखेंगे तो एपीआई में हमको टास्क लिस्ट मिल रहा है, टास्क लिस्ट में डॉक मिल रहा है और डॉक के अंदर डेटा है, तो उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे कलेक्ट करेंगे। देख सकते हैं दिस डॉट डेटा लिस्ट जिसमें data dot task list dot doc, ऐसे हमको डेटा मिल गया जिस डेटा को हमको शो कराना है, और दिस डॉट टास्क लिस्ट में इसको हम डाल दिए, ठीक है। अभी इसी वेरिएबल में है। अब हम क्या करें कि ये एक मेथड कॉल कर दिए। अब ये मेथड करता क्या है, ये मेथड क्या करता है कि दिस डॉट डेटा सोर्स, अब जैसा कि आपको पता है, इससे पहले वाले वीडियो में बताया था कि जब आप एंगुलर मटेरियल सेटअप करते हैं तो वहाँ पे जो है टेबल के अंदर आप एक डेटा सोर्स देते हैं, जो भी डेटा को शो कराना चाहते हैं। तो अब हम इसके वेरिएबल को चेंज कर दिए। चेंज किससे किए, तो हमारा जो नया डेटा आया उससे साथ हम चेंज कर दिए। तो चेंज करने के लिए हम लोग new mat table data source लिखते हैं। ये हमारा इंटरफेस इंटरफेस है। इंटरफेस कुछ नहीं है बट ये एक पैटर्न है, मीन्स एक स्केलेटन है कि हमारा जो डेटा आएगा उसका फॉर्मेट क्या होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप नोटिस भी करेंगे कि मैट डेटा सोर्स यहाँ पे यूज किया गया है। ओके, तो आई आई होप कि आपको ये समझ में आ रहा होगा। तो इस हिसाब से ये सारे चीज़ें यहाँ पे काम कर रहे हैं। तो न्यू मैट डेटा सोर्स में हम नया जो डेटा हम डेटाबेस से जो एपीआई कॉल करके लाए थे उसको हम यहाँ पे डाल दिए। और जैसा कि आपको पता है कि एंगुलर में टू वे डेटा बाइंडिंग होता है, इसका मतलब जो चीज़, जो डेटा का वैल्यू आपको टीएस फाइल में है वो सेम चीज़ जो है सिंक हो जाएगा कम एच टी एम एल में। तो यहाँ पे ये चेंज हो गया इसका वैल्यू, तो सेम सेम चीज़ यहाँ पर भी हो जाएगा, यहाँ पर भी चेंज हो जाएगा, क्योंकि टू वे डेटा बाइंडिंग का कंसेप्ट यूज होता है यहाँ पर। तो यहाँ पे चेंज हो गया तो अब हमारा डेटा चेंज हो गया। अब पहले जो डेटा शो हो रहा था वो रिप्लेस होके नया वाला डेटा शो हो जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि जब भी हम यहाँ पे रिक्वेस्ट करते हैं तो एक एपीआई कॉल हो रहा है और एपीआई कॉल होने के बाद हमको यहाँ पे डेटा मिल रहा है और उस डेटा को हम यहाँ पे कलेक्ट करके और बेसिकली यहाँ पे जो डेटा सोर्स है इस, इसको प्रोवाइड कर रहे हैं, ये काम कर रहे हैं यहाँ पर। नाउ एक चीज़ और, एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ कि आप यहाँ पे नोटिस कर रहे होंगे टी एस फाइल में, अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो दिस डॉट लोड में यहाँ पे मैंने एक पेजिनेशन करके दिस डॉट पेजिनेटर कर, करके मैं यहाँ पे कंसोल किया था। तो इसका वैल्यू अगर हम देखेंगे, अगर मान लीजिए कि हम चेंज करते हैं यहाँ पर, तो पेजिनेट पेजिनेशन करके यहाँ पे उसको एक्सपेंड करेंगे, वो जो ऑब्जेक्ट है बेसिकली ये जो पेजिनेशन है this dot paginator, paginator जो ऑब्जेक्ट है उसमें इतने सारे डेटा हमको दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब डिस्प्लेड पेज साइज उसका डिटेल हमको दिखाई दे रहा है, पेज इंडेक्स दे रहा है, पेज साइज क्या है तो पेज साइज यहाँ पे फाइव सेलेक्ट किए हुए हैं तो फाइव दिखाई दे रहा है, लेंथ क्या है लेंथ दिखाई दे रहा है। तो इसका मतलब मोस्ट ऑफ द चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है और इसी को यूज करके हम एपीआई कॉल करते हैं और इन सारे वैल्यू को हम भेजते हैं एपीआई कॉल करने के दौरान। तो अब ऐसे भेजेंगे तो वहाँ से रिक्वेस्ट आएगा, जाहिर सी बात है, और रिक्वेस्ट आएगा उसी के अकॉर्डिंग रिक्वेस्ट आएगा जो हम डेटा भेजते हैं और उसी को शो कराते हैं। तो सारा चीज़ यहाँ पे अवेलेबल है। पेजिनेटर को अगर आप कंसोल करेंगे तो सारा मोस्ट ऑफ द इंफॉर्मेशन यहाँ पे अवेलेबल होता है। जैसे पेज में गए तो देखिए कितना सारा ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट में कितने सारे वैल्यूज़ हैं, तो ये सारे चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, पेज इंडेक्स, पेज साइज यहाँ पे देख सकते हैं, लेंथ देख सकते हैं, like that. Okay, I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। नाउ ये जो एपीआई बना हुआ है नोड जेएस में बना हुआ है, तो क्विकली हम नोड जेएस को थोड़ा देखते हैं। हालांकि ये एंगुलर का एप्लीकेशन है तो आपको पता चल गया कि आप एपीआई कॉल कर रहे हैं, डेटा को भेज रहे हैं और वहाँ से रिस्पॉन्स आ रहा है और उसी के अकॉर्डिंग ये काम कर रहा है। ये सिंपल है, बट इट्स ओके. बट फिर भी मैं आपको backend आपको backend का कुछ कोड यहाँ पे दिखा देना चाहता हूँ। तो अगर आप यहाँ पे जाएंगे पब्लिक में, वन सेकेंड राउट में और टास्क डॉट टी एस में, तो बेसिकली हम नोड जेएस में एक हम लाइब्रेरी यूज किए हुए हैं। उस लाइब्रेरी का नाम है वन सेकेंड, उस लाइब्रेरी का नाम है यहाँ पे मंगूस, मंगूस पेजिनेट, पेजिनेट we to. तो ये अगर आप यूज करना चाहते हैं नोड जेएस में तो बेहतरीन है, इसमें बहुत आसानी से आप जो है पेजिनेशन आप कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे दिखाऊँ task dot, task dot J S, तो यहाँ पे आप नोटिस करेंगे कि मैं बेसिकली क्या कर रहा हूँ कि अगर कोई रिक्वेस्ट किया तो यहाँ पे पहले मैं चेक कर रहा हूँ कि R E Q query dot call sort, इसका मतलब क्या है, आर ई क्यू क्वेरी का मतलब क्या है कि जो हम भेज रहे हैं मीन्स यू आर एल के थ्रू जो हम पास कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे नोटिस करेंगे जब हम यहाँ पे method call A P I call करते हैं तो यहाँ पे एपीआई कॉल करते हैं तो यहाँ पे हम ऑफसेट भेज रहे हैं, लिमिट भेज रहे हैं, कॉल सॉर्ट भेज रहे हैं और ऑर्डर बाय भेज रहे हैं। तो बेसिकली कॉल सॉर्ट कब यूज होता है, जब हम सॉर्टिंग करेंगे। इसका मतलब जब हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो असेंडिंग और डिसेंडिंग होगा, तो किसको, किसका असेंडिंग और डिसेंडिंग कर रहे हैं तो वो इन्फॉर्मेशन भेजना पड़ता है। तो इसीलिए यहाँ पर हम यहाँ पे कॉल सॉर्ट करते हैं। तो कॉल सॉर्ट का नेम यहाँ पे भेजते हैं, जिस, जिस कॉल को सॉर्ट, सॉर्टिंग करना है और असेंडिंग करना है कि डिसेंडिंग करना है, ये इन्फॉर्मेशन भेजते हैं। तो अब जाहिर सी बात है ये सारा इन्फॉर्मेशन भेजेंगे तो नोड जेएस में उसको कलेक्ट भी करना चाहिए। तो ये जो है यहाँ पे कलेक्शन हो रहा है। कलेक्ट कैसे होता है, कैसे वो गेट होता है, तो R E Q dot query dot call sort करेंगे तो कॉल उसका किस कॉलम को सॉर्ट करना है उसका डेटा मिल जाएगा। तो अब ये तो सॉर्टिंग में इस्तेमाल होता है, अब पेजिनेशन में तो इसका इस्तेमाल होता नहीं है। तो इसीलिए यहाँ पे आप नोटिस करेंगे कि अनडिफाइंड एक चेक किया गया एक कंडीशन है कि अगर अनडिफाइंड है तो बाय डिफ़ॉल्ट हम टाइटल को सॉर्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑफसेट है, ऑफसेट हम आर ई क्यू ऑफसेट हम ले आए, उसके बाद लिमिट ले आए, उसके बाद किसको सॉर्टिंग करना है। इसको लाने के बाद टास्क डॉट पेजिनेट एक मेथड कॉल कर रहे हैं, ऑप्शन को प्रोवाइड कर रहे हैं, इस ऑप्शन को इस ऑब्जेक्ट में वेरियस इंफॉर्मेशन है लाइक ऑफसेट, लिमिट और सॉर्ट, और फिर हमारा एक कॉल बैक मेथड है जो कि हमको रिजल्ट रिटर्न कर रहा है, ठीक है, उसी के अकॉर्डिंग सॉर्ट करके। तो ये जो पेजिनेट करके ये जो मेथड है ना, बेसिकली हम मैंने जो आपको दिखाया था यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है मंगूस पेजिनेट करके, mongoose paginate V two library use किया गया। हालांकि आप खुद का भी बना सकते हैं क्योंकि आपको, आपको तो मिल गया ना, आपको तो ऑफसेट मिल गया, लिमिट मिल गया कि इसको सॉर्ट करना है, असेंडिंग डिसेंडिंग किस ऑर्डर में करना है, वो सारा इन्फॉर्मेशन मिल गया, तो आप खुद से भी क्वेरी करके कर सकते हैं। बट ये थोड़ा स्पीड हो जाता है, फास्ट हो जाता है, इसीलिए इस लाइब्रेरी को यूज किया गया है और बहुत ही यूजफुल लाइब्रेरी है, आप चाहे तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम बताऊंगा कि आप सॉर्टिंग कैसे कर सकते हैं, और तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you for subscribing the YouTube channel.